पहला क्वेश्चन कहता है शिक्षा मनोविज्ञान का क्या अर्थ है। शिक्षा मनोविज्ञान का अर्थ हम परिभाषाएं समझते हैं। शिक्षा मनोविज्ञान, शिक्षा और मनोविज्ञान दो शब्दों से मिलकर के बना है। जो शिक्षा मनोविज्ञान है यह दो शब्दों से, शिक्षा और मनोविज्ञान से मिलकर के बना हुआ है। इसका शाब्दिक अर्थ हो गया शिक्षा से संबंधित मनोविज्ञान। कहीं कहीं पे आपको यह भी लिखा मिल जाएगा शिक्षा से संबंधित विज्ञान, ठीक है, जबकि सटीक है शिक्षा संबंधी मनोविज्ञान। मनोविज्ञान का आशय क्या है, इसका मतलब क्या है? मनोविज्ञान का आशय है प्राणी के व्यवहार का अध्ययन करना और शिक्षा को प्राणी के विकास की प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया गया है। देखिए यहाँ पे मनोविज्ञान जो है वो प्राणी के व्यवहार का अध्ययन करता है, जबकि जो शिक्षा है वह प्राणी के विकास की प्रक्रिया को डिफाइन करने का काम करती है। इन दोनों ही शब्दों के योग के आधार पर हम कह सकते हैं कि शिक्षा मनोविज्ञान जो है वह प्राणी के व्यवहार का अध्ययन करने वाला वह विज्ञान है जो उसके विकास की प्रक्रिया में सहायक होता है। और ये भी कहा जा सकता है कि शिक्षा मनोविज्ञान शैक्षणिक परिस्थितियों में मानव व्यवहार का अध्ययन करता है। आप जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स ये कहते हैं सर हमने इतने लॉन्ग क्वेश्चंस तैयार कर लिए, इतने शॉर्ट क्वेश्चंस तैयार कर लिए। डियर फ्रेंड, ये मत देखिए कि मैंने कितने लॉन्ग क्वेश्चंस तैयार कर लिए, कितने शॉर्ट क्वेश्चंस तैयार कर लिए। आप कॉन्सेप्ट क्लियर कीजिए ना, आप जो है टॉपिक को समझिए, ठीक है। और क्योंकि टॉपिक तो वही रहता है ना, उसी से लॉन्ग क्वेश्चंस बनते हैं, उसी से शॉर्ट बनते हैं, उसी से वेरी शॉर्ट बनते हैं, तो आप टॉपिक्स को समझते चलिए, ठीक है। क्वेश्चंस आंसर भी मैं आपको रिवाइज करा रहा हूँ और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस हम आपको करा देंगे। तो ये हो गया हमारा। और अतः शैक्षिक समस्याओं का वैज्ञानिक व तर्कसंगत ढंग से समाधान करने के लिए मनोविज्ञान के आधारभूत सिद्धांतों का उपयोग करना ही शिक्षा मनोविज्ञान की विषय वस्तु है। ये शिक्षा मनोविज्ञान हो गया। अब अगर लॉन्ग में पूछेगा तो आप यहां तक इसका अर्थ लिखेंगे इतना, ठीक है। और अगर शॉर्ट में पूछ ले तो सिर्फ यहां से यहां तक लिख करके आगे डेफिनेशन लिख के काम चला देना, ऐसे भी हो जाता है, ठीक है। अगर क्वेश्चन बड़ा पूछ ले तो बड़ा तरीके से लिखिए, बढ़ा करके लिख दीजिए, छोटा पूछे तो कम करके लिख दीजिए। बी एफ स्किनर के अकॉर्डिंग कहा गया है शिक्षा मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है जो शिक्षण और अधिगम से संबंधित होती है, ठीक है, यानी जो है टीचिंग और लर्निंग से रिलेट करती है। कॉल्सेनिक के अकॉर्डिंग क्या कहा गया है, शिक्षा मनोविज्ञान मनोविज्ञान के सिद्धांतों और परिणामों का शिक्षा के क्षेत्र में अनुप्रयोग है। तो ये हमारा जो है शिक्षा मनोविज्ञान की परिभाषाएं हो गई। अब शिक्षा मनोविज्ञान की क्या प्रकृति है इसको समझते हैं।
शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत किए जाने वाले अध्ययनों में वस्तुनिष्ठता और तथ्यात्मक ज्ञान निहित होता है। यानी जो शिक्षा मनोविज्ञान होती है इसका जो ज्ञान है वो वस्तुनिष्ठता पर बेस्ड होता है, फैक्ट्स पर बेस्ड होता है। इसके अंतर्गत व्यक्ति के व्यवहारात्मक पक्ष का अध्ययन, कार्य कारण संबंध, जो भी काम किया जा रहा है उसका क्या कारण है, उनके बीच क्या संबंध है, इसके बेस पे किया जाता है। यह एक व्यवहारिक विधायक विज्ञान है जिसमें नियमों और सिद्धांतों का प्रयोग किया जाता है। शिक्षा मनोविज्ञान के सिद्धांतों में सत्यापनशीलता का गुण होता है, अर्थात इन्हें परीक्षण, पुनः परीक्षण द्वारा सत्यापित किया जा सकता है। शिक्षा मनोविज्ञान के अध्ययनों में कार्य कारण संबंधों को ज्ञात करके काम को करने का जो कारण है और उसके बीच जो संबंध है उसको ज्ञात करके भविष्यवाणी भी की जा सकती है। कैसे भविष्यवाणी कैसे की जा सकती है? उदाहरणार्थ, उदाहरण के तौर पर हम समझेंगे कि जैसे बौद्धिक एवं योग्यता परीक्षणों के परिणामों के आधार पर व्यक्ति के द्वारा जो विषय या जो व्यवसाय चुना गया है उसमें उसकी कितनी सफलता उसको मिल पाएगी, ये हम पहले से ही भविष्यवाणी कर सकते हैं। ठीक है, तो ये होती है प्रकृति शिक्षा मनोविज्ञान की जो प्रकृति थी उसको हमने समझ लिया। एक क्वेश्चन हमारा एकदम क्लियर हो गया, दोबारा पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी।